हेलो दोस्तों मैं तवरे जाला हम आज किस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहा है कि लाइका टीए जिरो सिक्स प्लस में जो है इडियम का फंसन कैसे सेट करेंगे और जो है इसमें प्रिजम वोगरे काव जो कॉंस्टेंट चेंज कैसे करते हैं वो चीज जानेंगे तो च इसमें हम एडियम कैसे सेटिंग करते हैं तो चलिए हम वीडियो में आज देखते हैं तो यह हमारा एफ फॉर बटन इसको हम क्लिक करेंगे फॉर कंटिनी करने के बाद इधर आप देख सकते हैं यह सेटिंग सेटिंग में हमारा सब कुछ एडियम वगर सब कुछ होता है त तो इसमें हम इंटर कर सकते हैं, 5 क्लिक करेंगे तभी मैं इंटर कर सकता हूँ, और या फिर इंटर क्लिक करूँगा तभी मैं इसमें इंटर कर सकता हूँ, तो चलिए मैं 5 क्लिक कर सकता हूँ, तो मैं इधर इंटर कर गया, इंटर करने के बाद ये EDM पे जाओंगा, तो EDM पर मैंने इंटर किया EDM में चला गया EDM में जाने के बाद यहां पर देख सकते हैं प्रिजम है और इसको मैं यह स्लाइड सॉफ्ट की से यह करता हूं तो यहां पर नन प्रिजम है तो यहां से हम प्रिजम और नन प्रिजम कर सकते हैं अगर जो मैं इसको कंटिनियू करता हू यहां से मैं कर सकता हूं और दूसरा चीज कि अगर जो हमको यह जीरो करना है जीरो लेबल यह करना है तो इसके लिए स्किप पर दबाएंगे यहां से बैक जाएंगे बैक से जाने के बाद फिर कोई सर्वें जाएंगे कोई सर्वें जाके बाद यहां से जीरो कर सकते हैं यह फिर हंड्रेट करना हो तो हंड्रेट भी कर सकते हैं यह चीज तो मैंने सेटिंग के लिए बताया था अगर आप यह क इंटर करेंगे इंटर करने के बाद यहां पर भी आप देख सकते हैं वही सेम फंसन आ रहा है यहां से आप देख सकते हैं यह नॉन प्रिजम है यह प्रिजम है यहां से भी हम चेंज कर सकते हैं और एफ एफ थिरी फोर कंटिन्यू यह कर सकते हैं और जीरो करना होगा तो यह यहां से यह 0 कर सकते हैं या फिर 100 जो भी यह करना हो वो कर सकते हैं यहां से 0, 100